नमस्कार, मैं दानिश अंसार और आप देख रहे हैं पीआरबी। राजनीति के मौसम को भांप लेने वाले रामविलास पासवान अब इस दुनिया में नहीं है, लेकिन उनकी राजनीतिक विरासत को चिराग़ पासवान संभाल रहे हैं। लेकिन यहाँ पे चिराग़ पासवान चूक गए और राजनीति के मौसम को नहीं भांप सके, जिस तरीके से पिता रामविलास पासवान भांप लिया करते थे। चिराग़ पासवान के साथ एक राजनीतिक चूक हो गई और चूक इतनी बड़ी हो गई कि मौसम को भांप नहीं पाए और अब मौसम बदल बदल गया है। जो मुलाकात हुई है अमित शाह से, जो मुलाकात पशुपति कुमार पारस चिराग़ पासवान के चाचे की मुलाकात हुई, ये मुलाकात राजनीतिक गलियारों में चर्चा हो गई कि रामविलास पासवान के पुत्र चिराग़ पासवान के कहीं ना कहीं रिप्लेसमेंट की तैयारी NDA में हो रही है, क्योंकि चिराग़ पासवान जिस तरीके से लगातार बयान NDA के खिलाफ, प्रधानमंत्री मोदी के हर फैसले के खिलाफ खुलकर बोलते हैं, चाहे वो लेटरल एंट्री का मामला हो, चाहे वो क्रीमी लेयर का मामला हो, चाहे वो आरक्षण को लेकर के पूरे देश में जातिगत जनगणना को लेकर सर्वे कराने का मामला हो, इन सब मामलों में चिराग़ पासवान सरकार के साथ कम और विपक्ष के साथ ज्यादा खड़ा होता देखा गया। लेकिन अभी जो ब्रेकिंग न्यूज चल रही है वो ब्रेकिंग न्यूज ये है कि पशुपति कुमार पारस जो चिराग़ पासवान के चाचा है, वो चाचा जो चिराग की पार्टी को तोड़ दिए पिछली बार, वो चाचा जो चिराग के सांसद पांचों छह सांसद को तोड़कर अपने पास ले आए, लेकिन NDA को उस वक्त लगा कि चिराग के चाचा के पास जनाधार नहीं है, जनाधार अब भी जो है चिराग़ पासवान के पास है। उसके बाद 2024 में जो अब चुनाव हुए तो चिराग को साथ में लिया गया और पांच टिकट दिया गया और पांचों टिकट पे चिराग़ पासवान के उम्मीदवार जीत गए। चिराग का जो रेशियो रहा वो 100% का रहा, इतना अच्छा रेशियो रहा। लेकिन चिराग जो है वो पिता की राजनीतिक विरासत को, जो पासवान समाज की राजनीति है, दलित की राजनीति है, उस राजनीति को करते हुए उसके पीछे इतने मजबूर हो गए कि प्रधानमंत्री मोदी के तमाम फैसले का विरोध करने लगे। कौन-कौन फैसला उसकी चर्चा करेंगे और उसके बाद जो मुलाकात हुई उस मुलाकात के बाद जो राजनीतिक पंडित है, जो पत्रकार, वरिष्ठ पत्रकार है केपी मलिक, वो क्या कह रहे हैं, सब कुछ आपको बारी-बारी बताते हैं। एक बार हेडलाइंस पे आप गौर कीजिए, क्या कुछ हेडलाइन जो है चिराग़ पासवान को लेकर के चला। देखिए, पहला headlines, caste census. Rahul Gandhi इस मामले को लेकर संसद में अक्सर दहाड़ते दिखते हैं कि देश भर में जातिगत जनगणना होना चाहिए, लेकिन rahul gandhi के स्वर में चिराग़ पासवान स्वर में स्वर मिलाते हैं और वो भी कहते हैं कि जातिगत जनगणना होना चाहिए। सिर्फ यही नहीं, लेटरल एंट्री, लेटरल एंट्री पे क्या चिराग़ पासवान ने कहा वो बयान देखिए। लेटरल एंट्री के जरिए कुछ पदों पर सीधी भर्ती हो रही है जिसमें आरक्षण को ध्यान में नहीं रखा गया, उसको मैं और मेरी पार्टी सहमत नहीं है, हम इसके खिलाफ है। लेटरल एंट्री पे चिराग़ पासवान का यह बयान। उसके बाद प्रधानमंत्री मोदी मजबूर हो जाते हैं क्योंकि विपक्ष का दबाव था ही और ऊपर से चिराग़ पासवान उनके ही सहयोगी, वो, वो भी दबाव बनाते हैं तो विपक्ष को मजबूती मिल जाती है और सरकार को फैसला वापस लेना पड़ता है। अब आइए क्रीमी लेयर, क्रीमी लेयर, आरक्षण में क्रीमी लेयर को लेकर के सुप्रीम कोर्ट ने आदेश दिया, लेकिन उसके बाद विपक्ष ने विरोध किया इसका। फिर उसके बाद बीजेपी के ही सहयोगी चिराग़ पासवान वो भी कूद गए क्रीमी लेयर के मामले में, उसका विरोध कर दिए। वक्फ बोर्ड बिल, उसका जो है विरोध जो है विपक्ष ने किया, चिराग़ पासवान ने भी विरोध कर दिया। भारत बंद, अब देखिए भारत बंद में जितने भी दलित नेता बीजेपी के थे, चाहे वो किरोड़ी लाल मीणा हो, चाहे वो जीतन राम मांझी हो, मंत्री है मोदी सरकार में जीतन राम मांझी, उन्होंने भारत बंद का विरोध किया था, समर्थन नहीं किया था। दलित समाज ने प्रदर्शन किया देश भर में, लेकिन क्रीमी लेयर को लेकर जो भारत बंद था, उस भारत बंद का समर्थन चिराग़ पासवान ने किया। चिराग के जो समर्थक है, झंडा लेके प्रधानमंत्री मोदी के खिलाफ सड़कों पर उतरे, वो आपने देखा। और जाति का जनगणना, राहुल के स्वर में स्वर, अखिलेश के स्वर में स्वर मिलाकर चिराग़ पासवान बोल रहे हैं, वो आपने देखा। अब आइए कि चिराग़ पासवान ने जाति का जनगणना को लेकर क्या कहा। पशुपति कुमार पारस की पहले आप फोटोज देखें, अमित शाह से मुलाकात हुई, आपके बीजेपी के जो अध्यक्ष है वो जाकर के पशुपति कुमार पारस से जाकर मिलते हैं। पशुपति कुमार पारस वो है और चिराग़ पासवान का रिश्ता वो है, हालांकि ये परिवार है, बात समझिए, लेकिन वो ऐसे परिवार हैं क्योंकि चिराग को इन्होंने तोड़ा, इनकी पार्टी को तोड़ा, आज चिराग की पार्टी दो भाग में है, चिराग के सांसदों को इन्होंने तोड़ा, तो कुल मिलाकर एक कमान में दो तलवार नहीं रह सकता, उसी तरीके से एक गठबंधन में चाचा और जो है भतीजे नहीं रह सकते हैं, ये स्थिति है। तो अब ये क्यों चिराग़ पासवान को का जो विकल्प जो है वो बीजेपी क्यों तलाश कर रही है? क्योंकि चिराग लगातार मुखर थे, चिराग हर फैसले का विरोध कर रहे थे। तो ये जो राजनीतिक विशेषज्ञ है वो ये कह रहे हैं कि चिराग़ पासवान के रिप्लेस के तौर पर जो उनके चाचा को लाने की तैयारी कर रही है। वो हेडलाइंस देखिए आप, चिराग के तीखे तेवर के बीच अमित शाह से मिले पशुपति कुमार पारस, क्या भतीजा बाहर चाचा होंगे अंदर। ये खबर अब चलने लगी है कि भतीजे बाहर होंगे और चाचा अंदर होंगे। चाचा मतलब पशुपति कुमार पारस, वो चाचा जो पिछली बार भी NDA के साथ थे, मंत्री भी थे, चिराग साइड थे, तो क्या चिराग को रिप्लेस करने की तैयारी ये जो है वो की जा रही है। दूसरा हेडलाइंस देखिए, सिर्फ एक ही हेडलाइंस नहीं है, कई हेडलाइंस ऐसे आए हैं जिसमें ये बताया जा रहा है कि चिराग को रिप्लेस करने की तैयारी की जा रही है। क्या चिराग़ पासवान का विकल्प तलाश कर रही है बीजेपी? इस ने, ये नेता जा सकते हैं, इस नेता का सोया किस्मत जाग सकता है। मतलब चिराग़ पासवान के रिप्लेसमेंट की तैयारी है। जो पासवान समाज के नेता हैं, जो बहुत पुराने नेता हैं, उनको जो है वहां से राज्यसभा भेजने की तैयारी है। तो पासवान समाज के नेताओं को और पशुपति कुमार पारस की अभी की मुलाकात ये बताती है कि चिराग का NDA से जो है वो मौसम नहीं भाप पाए और चिराग और NDA से चिराग का रास्ता खत्म होने वाला है। और चिराग के पास एक ही विकल्प जो है अभी बचता है, वो है इंडिया गठबंधन। इंडिया गठबंधन की तरफ से, मतलब rjd की तरफ से चिराग़ पासवान को हमेशा welcome की तैयारी रहती है। अक्सर जो उनके नेता बयान देते हैं कि चिराग़ पासवान हमारे साथ आ जाए, इस तरह की चीजें आपने देखी। देखिए जातिगत जनगणना, इसको लेकर चिराग़ पासवान ने क्या कहा उसका बयान देख लीजिए। जाति जनगणना पर केंद्रीय मंत्री चिराग़ पासवान ने कहा, इसका कारण है कि कई बार राज्य सरकार और केंद्र सरकार कई योजनाएं बनाती है जो किसी जाति को मुख्य मुख्य धारा के साथ जोड़ने के मद्देनजर तैयार की जाती है। ऐसे में उस जाति की आबादी की जानकारी सरकार के पास होनी चाहिए ताकि उसके अनुपात से राशि आवंटित की जा सके। ऐसे में इन आंकड़ों को सार्वजनिक करने का पक्षधर नहीं हूँ, क्योंकि इससे समाज में दरार पैदा होता है। तो जातिगत जनगणना के समर्थन में भी चिराग़ पासवान उतरा है। अब देखिए, केपी मलिक है, दैनिक भास्कर के वरिष्ठ पत्रकार है, वो किस तरीके से बयान दे रहे हैं, उनका क्या वो अनुभव है, अपने अनुभव से वो क्या कह रहे हैं, वो एक बार देखिए किस तरीके से ऑपरेशन लोटस की बात जो वो कही जा रही है कि खरीद बिक्री खरीद फरोख्त का जो मामला है वो चिराग के सांसद पे किया जा रहा है। देखिए पढ़िए, चाणक्य की गिद्ध नजर चिराग़ पासवान के सांसदों पर। सूत्रों द्वारा खबर आ रही है कि bihar की लोजपा यानी चिराग़ पासवान की पार्टी एक बार फिर टूट के कगार पर है, क्योंकि चाणक्य लेटरल एंट्री और एससी एसटी वर्गीकरण को लेकर चिराग़ पासवान के तेवरों को सरकार का विरोध माना जा विरोध मान रहे हैं। देखिए, चिराग़ पासवान को लेकर यह भी कहा जाता है कि आला कमान चिराग़ पासवान से बहुत नाराज है और चिराग को शांत करने के लिए चाचा की एंट्री कराई गई और चाचा जो है वो इस बार bihar में भी चुनाव आने वाला, चाचा को जो है साथ में लिया जा सकता है। चिराग NDA में रहे, चिराग न रहे, लेकिन NDA सरकार के स्वास्थ्य पे कोई बड़ा असर नहीं होगा, क्योंकि उनके पास पांच सांसद है, पांच सांसद के आने और जाने से फर्क नहीं पड़ता। लेकिन केपी मलिक जो कह रहे हैं वो ये कह रहे हैं कि चिराग के सांसदों पे चाणक्य की गिद्ध भरी निगाहें हैं, चाणक्य कौन है, ऑपरेशन लोटस किस पे होता है, आपको सब पता है। आगे देखिए क्या कहा उन्होंने, चिराग़ पासवान अब चाणक्य के गले की हड्डी बन चुके हैं, लिहाजा अब चिराग़ पासवान का इलाज जरूरी है। वैसे भी चिराग की पार्टी टूटना कोई बात बड़ी बात नहीं है, वह पहले भी टूट चुकी है। उधर Nitish kumar और जदयू की हालत किसी से छुपी नहीं है। आप समझिए किस तरीके से पशुपति कुमार कुमार पारस की एंट्री है। चिराग़ पासवान ने कई बार कह सके कि चाचा का अब घर वापसी संभव नहीं है, क्योंकि चाचा ने पिता के जाने के बाद, चिराग़ पासवान के पिता के जाने के बाद पार्टी को दो भागों में बांट दिया। चिराग जो है पूरे पांच साल सड़क पे ठोकर खाए, सड़क में जो है वो रहे और सांसद जो उनका जो पार्टी थी, जो सांसद थे, सब जो है चाचा के पास चले गए थे। लेकिन अब चिराग वापसी की है तो कहीं मतलब कुल मिलाकर कि एक म्यान में दो तलवार नहीं रह सकता, पशुपति कुमार पारस और चिराग़ पासवान नहीं रह सकता। लेकिन NDA जिस तरीके से चिराग़ पासवान के चाचा को लेकर के आई है, उससे ये लग रहा है कि चिराग जिस तरीके से बयान दे रहे हैं, जिस तरीके से चिराग चिराग पे राजनीतिक बादल जो है वो मंडरा रहा है और इस बार चिराग़ पासवान मौसम को नहीं भाप पाए, क्योंकि रामविलास पासवान थे यूपी में भी मंत्री, चाहे NDA हो, सब में मंत्री जो है चिराग के पिता, पिता जो वो रहते थे, इसलिए उनको मौसम वैज्ञानिक कहा जाता था। लेकिन यहाँ पे ये दिख रहा है कि चिराग़ पासवान मौसम नहीं भाप पाए और चिराग़ पासवान की NDA से विदाई की खबरें भी आ रही है और चिराग की पार्टी टूटने की खबर आ रही है, सांसदों के टूटने की भी खबर आ रही है कि सांसद पे जो है गिद्ध भरी निगाहें चाणक्य की आ गई। इस खबर में आपकी क्या प्रतिक्रिया है, कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। बहुत बहुत धन्यवाद।